Jharkhand News में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में 9 और 10 जनवरी को भारी बारिश, बढ़ेगी ठंड, रहे सतर्क। झारखंड में आगामी 9 जनवरी को बारिश हो सकती है। यह बारिश अगले दिन 10 जनवरी को भी जारी रह सकती है। मौसम विभाग ने राज्य के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। वहीं जनवरी माह में ठंड का असर लंबे समय तक रहने का अनुमान है। बताया गया है कि 6 जनवरी को राजस्थान के पास एक पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है। इसका असर 8 जनवरी से झारखंड में दिखने लगेगा। इस दिन राज्य के कई जिलों में बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 9 और 10 जनवरी को बारिश हो सकती है। बता दें, पहाड़ों से आने वाली ठंडी हवाएं कुछ कमजोर होगी और बर्फबारी का असर कम रहेगा। इसके कारण न्यूनतम तापमान कम होगा, लेकिन अधिकतम तापमान गिर जाएगा, जिससे ठंड का एहसास अधिक होगा। जेएसएलपीएस में 1000 पदों पर निकली vacancy. Jharkhand state livelihood promotion society में 1000 से अधिक पदों पर नियुक्ति होगी। बता दें, संविदा पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। सभी पदों पर बहाली नई नियुक्ति नियमावली के तहत होगी। इसके तहत जिला समन्वयक व फील्ड थीमेटिक कोऑर्डिनेटर के करीब 818 पदों में बहाली होनी है। बता दें, राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत प्रखंड इकाइयों में भी 218 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। आवेदन का विज्ञापन जेएसएलपीएस की वेबसाइट पर होगा। नियुक्ति के लिए एक एचआर कंपनी का भी चयन हुआ है। बता दें, नियुक्तियों में सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों के लिए झारखंड से ही मैट्रिक इंटर पास होना अनिवार्य किया गया है। रांची सदर अस्पताल में 250 अतिरिक्त स्वास्थ्यकर्मी तैनात, कोरोना लहर को देखते हुए की गई व्यवस्था। बता दें, कोरोना संक्रमित मरीजों की बढ़ती संख्या के बीच रांची सदर अस्पताल की व्यवस्था दुरुस्त किया जा रहा है। इसे लेकर अस्पताल कोविड विंग में डॉक्टर और पारा चिकित्सा कर्मियों समेत 250 अतिरिक्त स्वास्थ्य कर्मियों की तैनाती की गई है। पिछली बार की तुलना इस बार अधिक लोगों को तैनात किया गया है। पिछली बार जहां 11 विशेषज्ञों की सेवा ली गई थी, वहीं इस बार 17 विशेषज्ञ और 12 अति विशिष्ट चिकित्सक तैनात किए गए हैं। बता दें, कोरोना संक्रमित की संख्या में लगातार हो रही वृद्धि को देखते हुए सदर अस्पताल में नियंत्रण कक्ष की स्थापना मंगलवार को कर दी गई है। झारखंड में कोरोना के छब्बीस सौ इक्यासी नए मामले मिले, एक्टिव केस छिहत्तर सौ चौरासी। झारखंड में कोरोना के छब्बीस सौ इक्यासी नए मामले मिले हैं, जो रांची से ग्यारह सौ छियानवे, पूर्वी सिंहभूम चार सौ दो, बोकारो एक सौ बासठ, धनबाद एक सौ इकसठ, कोडरमा एक सौ बावन, देवघर एक सौ नौ, हजारीबाग चौरानवे, रामगढ़ सतासी, पश्चिमी सिंहभूम साठ, खूंटी बयालीस, चतरा अड़तीस, गुमला तीस, गिरिडीह पच्चीस, गोड्डा अठारह, जामताड़ा सत्रह, पलामू सत्रह, सिमडेगा सत्रह, सरायकेला खरसावां चौदह, दुमका बारह, गढ़वा दस, लोहरदगा दस और लातेहार से आठ संक्रमित मिले हैं। बता दें, झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छिहत्तर सौ चौरासी पर पहुंच गई है।
बूस्टर डोज के लिए 10 जनवरी का इंतजार न करे सरकार। बता दें, रिम्स के जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन ने स्वास्थ्य मंत्री को पत्र लिखकर कोरोना के बढ़ते संख्या को लेकर चिंता जाहिर की है। संघ के अध्यक्ष डॉक्टर विकास ने पत्र में लिखा है कि पिछले तीन से चार दिनों में करीब सौ से ज़्यादा रिम्स के डॉक्टर व स्टाफ पॉजिटिव आ चुके हैं। ऐसी स्थिति में कोरोना की यह लड़ाई और कठिन हो जाएगी। अतः रिम्स जेडीए मांग करता है कि यथाशीघ्र फ्रंटलाइन वर्कर्स को बूस्टर डोज लगाया जाए। साथ ही साथ लिखे पत्र में जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन को भी यथाशीघ्र लगाने की मांग की है। उन्होंने बताया कि 10 जनवरी से बूस्टर डोज लगाने की बात हो रही है, लेकिन जिस गति से कोविड 19 बढ़ रहा है, ऐसी स्थिति में 10 जनवरी तक ज़्यादा लोग पॉजिटिव हो जाएंगे। इसलिए स्वास्थ्य मंत्री से निवेदन है कि बूस्टर डोज यथाशीघ्र शुरू किया जाए। आज हेमंत सरकार का पुतला दहन करने चक्रधरपुर जाएंगे बाबूलाल मरांडी। बता दें, सिमडेगा में एक व्यक्ति की भीड़ द्वारा हत्या और चक्रधरपुर में पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हुए जानलेवा हमले को लेकर भाजपा बुधवार को सभी 513 मंडलों में सरकार का पुतला दहन करेगी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी बुधवार को चक्रधरपुर जाएंगे और पूर्व विधायक गुरुचरण नायक के साथ घटनास्थल का दौरा करेंगे। बता दें, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने बिगड़ती कानून व्यवस्था की स्थिति को झारखंड के लिए चिंता का विषय बताया है। उन्होंने कहा कि सिमडेगा में हुई घटना में संजू प्रधान को जिंदा जलाकर मार दिया गया। वहीं दूसरी ओर पूर्व विधायक गुरुचरण नायक के ऊपर जानलेवा नक्सली हमला हुआ। टल सकती है जेपीएससी मेंस परीक्षा। झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं से दसवीं संयुक्त सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा बढ़ते कोरोना संक्रमण की वजह से स्थगित हो सकती है। बता दें, झारखंड लोक सेवा आयोग ने 28 से 30 जनवरी तक दोनों पालियों में परीक्षा लेने का निर्णय लिया है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण से राज्य सरकार ने 15 जनवरी तक संस्थानों को बंद करने का निर्णय लिया है। ऐसे में मुख्य परीक्षा के संचालन में परेशानी हो सकती है। कोरोना के मामले बढ़ने से सरकार या जेपीएससी मुख्य परीक्षा को अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर सकती है। कक्षा आठवीं से बारहवीं पहले टर्म परीक्षा पर ग्रहण। बता दें, कक्षा आठवीं से बारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा में भी अब ग्रहण लग गया है। जनवरी महीने में अब इसके होने के आसार नहीं के बराबर हैं। स्कूलों को बंद कर दिया गया है। ऐसे में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के करीब साढ़े सात लाख छात्र छात्राओं की परीक्षा संभव नहीं लग रहा। आठवीं में करीब पाँच लाख पच्चीस हज़ार छात्र छात्रा, वहीं नौवीं में चार लाख सत्तर हज़ार, दसवीं में चार लाख पचास हज़ार और ग्यारहवीं में चार लाख, बारहवीं में करीब तीन लाख पचहत्तर हज़ार छात्र छात्रा परीक्षा दे सकेंगे। बता दें, कोरोना का प्रभाव इसी तरह बढ़ता रहा तो पहले टर्म की परीक्षा भी संभव नहीं है। शिक्षा विभाग ने दसवीं और बारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा एक से पंद्रह दिसंबर को लेने का शेड्यूल जारी किया था। वहीं आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा दस से पच्चीस जनवरी के बीच होनी थी, लेकिन अब यह होता नहीं दिख रहा।
झारखंड में निवेश के नाम पर 100 करोड़ की ठगी। झारखंड में एक शेयर ब्रोकर ने भोले भाले लोगों को 100 करोड़ रुपए का चूना लगा दिया है। बता दें, गढ़वा के शेयर ब्रोकर राजू जेंटलमैन की जगह अब ठग बन गया है। करीब 200 निवेशकों के 100 करोड़ रुपए लेकर वह फरार है। बता दें, राजू सोनी नामक इस युवक ने शेयर मार्केट के नाम पर लोगों से ठगी की है। पीड़ित उससे रुपए वापस मांग रहे हैं तो वह भांति भांति के बहाने बना रहा है। कुछ भुक्तभोगियों ने अदालत का दरवाजा भी खटखटाया है। झारखंड के 34 लाख परिवारों के लिए पेयजल योजना मंजूर। बता दें, राज्य सरकार ने उनसठ पॉइंट दो तीन लाख ग्रामीण परिवारों को चरणबद्ध तरीके से वर्ष 2024 तक नल से जल पहुंचाने की योजना पर काम कर रही है। दिसंबर तक राज्य में करीब 10 लाख ग्रामीण परिवारों तक नल से जल पहुंचाया जा चुका है। वहीं चौंतीस लाख बीस हजार परिवार पानी पहुंचाने की योजना अनुमोदित कर दी गई है। बता दें, इनमें से सात लाख पचासी हजार परिवारों तक पानी पहुंचाने के लिए चौवन सौ एक करोड़ की पचासी योजनाओं और दस लाख बानवे हजार परिवारों के लिए अड़तीस सौ बयालीस करोड़ की चौवालीस हजार चार सौ अंठावन लघु एवं एकल ग्रामीण पेयजल आपूर्ति के लिए योजनाओं का 29 दिसंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा शिलान्यास भी किया गया है। दूसरी ओर अंठानवे सौ तीस करोड़ की जल आपूर्ति योजना का शिलान्यास और उद्घाटन भी किया गया, जिससे उन्नीस लाख निन्यानवे हजार परिवार में रहने वाले करीब एक करोड़ ग्रामीण आबादी को इस योजना का लाभ मिलेगा। पाकुड़ में सड़क हादसा, ट्रक ने बस को मारी टक्कर, 15 की मौत, 25 से ज्यादा घायल। बता दें, झारखंड के पाकुड़ जिले से भीषण सड़क हादसे की खबर आ रही है। पाकुड़ जिले के अमड़ापाड़ा थाना क्षेत्र के कमरडीहा गांव के समीप यात्री बस और ट्रक में बुधवार की सुबह भीषण टक्कर हुई। इस हादसे में अब तक करीब 15 लोगों के मारे जाने की पुष्टि है, वहीं 25 लोग घायल हुए हैं। मृतकों की संख्या और भी बढ़ सकती है। बस और ट्रक की टक्कर इतनी भीषण थी कि खबर लिखे जाने तक बस में लोग फंसे हुए थे। इसके लिए पुलिस प्रशासन की ओर से गैस कटर की व्यवस्था की गई ताकि फंसे लोगों और शवों को बाहर निकाला जा सके। Jharkhand real estate regulatory authority ने रांची, धनबाद, जमशेदपुर, हजारीबाग, बोकारो के प्रोजेक्ट किए रद्द। जरूरी दस्तावेज नहीं जमा करने पर Jharkhand real estate regulatory authority ने झारखंड के 22 बड़े प्रोजेक्ट का निबंधन रद्द कर दिया है। बता दें, इस संबंध में Jharkhand real estate regulatory authority की ओर से सभी भवन मालिकों को नोटिस जारी कर दिया गया है। बता दें, झरेरा ने अपने नोटिस में कहा है कि निबंधन के लिए जिन जिन दस्तावेज की आवश्यकता थी उन दस्तावेज को जमा नहीं करने के कारण सभी प्रोजेक्ट का निबंधन रद्द कर दिया जाता है। इसमें रांची, धनबाद, जमशेदपुर, हजारीबाग, बोकारो में बन रहे shopping complex, multi storey apartment मुख्य रूप से शामिल हैं। Jharkhand real estate regulation authority के अध्यक्ष सीमा शर्मा ने इस संबंध में आदेश जारी किया है।
बासुकीनाथ मंदिर में आज से स्पर्श पूजा पर रोक। बता दें, कोविड संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए बासुकीनाथ मंदिर में स्पर्श पूजा पर बुधवार से रोक लगाने का निर्णय लिया गया है। मंगलवार को दुमका के एसडीओ महेश्वर महतो ने पंडा समाज के साथ बैठक कर सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश के आधार पर स्पर्श पूजा पर रोक लगाने की घोषणा की। बुधवार से मंदिर के गर्भगृह में अर्घा सिस्टम से बाबा को जल अर्पण होगा। वहीं सामाजिक दूरी और अन्य कोविड गाइडलाइन का पालन किया जाएगा। बैठक में मंदिर प्रभारी आशुतोष ओझा और बासुकीनाथ पंडा धर्मरक्षिणी सभा के अध्यक्ष मनोज भी शामिल थे। रांची एसएसपी आवासीय दफ्तर से 35 पुलिसकर्मी पॉजिटिव। रांची एसएसपी कार्यालय में एक साथ कई लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। बता दें, रांची एसएसपी के कार्यालय में कुल 35 पुलिसकर्मी पॉजिटिव निकले हैं, जिसके बाद पूरे कैंपस और पुलिस महकमे में हड़कंप की स्थिति है। एसएसपी कार्यालय में हुए इस कोरोना विस्फोट में साइबर टेक्निकल सेल और क्यूआरटी में कार्यरत पुलिसकर्मी पॉजिटिव पाए गए हैं। खास बात यह है कि रांची के एसएसपी पूरे परिवार के साथ इसी कैंप में रहते हैं। जानकारी के मुताबिक 80 पुलिसकर्मियों का कोरोना टेस्ट हुआ था, जिसमें 35 लोग पॉजिटिव पाए गए। दूसरी ओर बुधवार को रांची में ही कोरोना के लगातार मिल रहे मामलों को देखते हुए एयरपोर्ट पर जांच व्यवस्था को सख्त की गई है। झारखंड में 20,000 संक्रमित आने पर भी इलाज की होगी व्यवस्था। बता दें, नए वेरिएंट ओमिक्रोन के बढ़ते प्रभाव और संक्रमितों की बढ़ती संख्या को देखते हुए राज्य सरकार ने पूरी तैयारी करने का निर्देश दिया है। ओमिक्रोन का लक्षण पाँच से सात गुना तेजी से होता है, इसलिए तैयारी भी उसी तुलना में रखने को कहा गया है। विशेषज्ञों ने हर दिन बीस हजार तक नए संक्रमितों के मिलने का अनुमान लगाया है। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स सहित मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पतालों को इसी के हिसाब से तैयार रहने को कहा है। विशेषज्ञों का मानना है कि कोरोना की दूसरी लहर में अप्रैल महीने में पीक था। वहीं 26 अप्रैल को राज्य में उनसठ सौ तीन संक्रमित मिले थे और एक्टिव केस की संख्या अड़तालीस हजार एक सौ पाँच था। वहीं तीसरी लहर में डेल्टा वेरिएंट की तुलना में ओमिक्रोन का फैलाव पाँच से सात गुना ज़्यादा तेज है। वैसे में अब तैयारी इसी गणित के हिसाब से करने का निर्देश है। फिलहाल राज्य में 1500 के आसपास नए संक्रमित मिल रहे हैं। इधर स्वास्थ्य विभाग से आदेश मिलने के बाद रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने तैयारी का आकलन किया है। बेड की संख्या बढ़ाने और व्यवस्था को दुरुस्त करने का निर्देश दिया। ट्रामा सेंटर के अलावा वैकल्पिक व्यवस्था करने के लिए भी कहा गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाएं, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.